Welcome back to the Maths Warriors. आज हम लोग बात करेंगे आप लोगों से, आप लोगों की जो बार बार कमेंट आ रहे हैं, ठीक है, कमेंट में आप लोग ये पूछ रहे हैं कि सर Blue Pen और जो ये Black Pen का एक इशू आप लोगों का आ रहा है, बहुत से लोग बोल रहे हैं, मैं बोला कि किस यूट्यूबर ने ये बोला या किस महानुभाव ने ये बोला, इसलिए बोला कि यार इतना बड़ा इशू नहीं जितना आप लोग क्रिएट कर रहे हैं। FORM ऐसा ही नहीं कि ये कोई पहला FORM भरा जा रहा, पहले तो इस चीज़ को आप समझ लें, इससे पहले बहुत से FORM भरे गए, सेंट्रल में भरे गए, यूपी में भी भरे गए, ठीक है। तो इतने छोटे छोटे जो इश्यूज हैं उनको बहुत बड़ा मुद्दा मत बनाओ, ठीक है, और खुद भी परेशान हो रहे हो, दूसरे को भी गुमराह कर रहे हो, ठीक है। पहले तो जो यूट्यूबर्स ये बोल रहे हैं यार थोड़ा सा रिसर्च किया करो, कौन से पॉइंट मेन है जिसमें बच्चा मतलब बाहर ना किया जाए, ठीक है। तो वो मैंने बता रखे हैं आप लोगों को कि आपका, अब देखो एक मार्कशीट नंबर, सीरियल नंबर, मतलब अब तो फोन आने लगे हैं, पता नहीं नंबर आप लोगों के पास लग गया है कहीं से, फोन आता है कि सर मार्कशीट नंबर आप बता रहे हैं। अरे मेरे भाई, मैं आपको क्लियर कर रहा हूं कुछ चीजें, और जो ये यूट्यूबर वीडियो देख रहे हैं उनके पास भी भेज देना, उससे उनको क्लियर हो, ठीक है। यहाँ एसएससी से लेकर हर एक चीज का अनुभव है, तो और यहाँ पूरी एक टीम है, पैनल है, यहाँ एक आदमी नहीं है, ठीक है। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर से लेकर यूपीएसआई से लेकर पूरी आप देख रहे हैं कि ग्रुप है, ठीक है। तो हम लोग कोई भी बात होती है तो आपस में डिस्कस करते हैं, कोई भी इशू हो, ठीक है। तो जैसे ये इशू आप लोगों का आ रहा है मार्कशीट नंबर से, अब उसको मैं क्लियर करूं, ठीक है। अब आप मुझे एक बात बताइए कि मार्कशीट नंबर हाई स्कूल में मान सकता हूं अलग अलग है, बात को समझ लेना। कुछ बोल रहे हैं कि टीटी, टीटी तो मार्कशीट नहीं है, टीटी मार्कशीट नहीं है, टीटी, टीटी का जो आप लोगों को मिलता है वो आपको मिलता है सर्टिफिकेट, बात को समझना, वो आपको मिलता है सर्टिफिकेट, ठीक है। तो वो जो सर्टिफिकेट होता है वो आपका अलग होता है, तो उसमें सर्टिफिकेट नंबर तो मांगा नहीं गया, मार्कशीट नंबर, लेकिन आप लोग भर रहे हैं ना, वही तो भर रहे हैं। अब आपका जैसे, हाँ उसका तो और कई जगह मैं आपको दिखा रहा हूँ सीरियल नंबर है कहां पर, वो भी मैं बता रहा हूँ। सीरियल नंबर आपका रहता है, आप चाहे सीटेट की मार्कशीट उठाना, वहां पर सीरियल नंबर ही लिखा हुआ है। डीएलएड की मार्कशीट उठाना, कोई मार्कशीट नंबर नहीं दी गया, सीधे सीधे एक नंबर है, सीरियल नंबर। और दूसरी बात मैं बता दूं, हर एक जो जैसे सीबीएसई, आईसीएसई या जितने यूपी बोर्ड है, कोई भी बोर्ड है, पीएनपी है खुद, इनका एक अलग अलग अपना मानक रहता है, ठीक है। जैसे आप ग्रेजुएशन में देखें, सीएसजीएमयू में एक कोड लिखा रहता है, जीरो वन के आगे कुछ नंबर से लिखे रहते हैं, जीरो वन, जीरो टू या जीरो थ्री, कुछ इस तरीके से रहता है। तो वो जीरो वन नहीं भरा जाता, वो एक कोड होता है कि क्या कोड होता है, मार्कशीट अगर आपने पहले निकलवाई है तो जीरो वन, अगर आप डुप्लीकेट मार्कशीट निकलवाएंगे जीरो टू, अगर आपने एक और मार्कशीट निकलवाई मान लीजिए खो जाती है तो उसको बोलते हैं जीरो थ्री। ये सारी चीजें रहती। तो बहुत सारी जगह सीरियल नंबर ही मार्कशीट नंबर है, बात को आप समझ लें। अगर आपने धोखे से मार्कशीट नंबर, सीरियल नंबर जो दो आपके हाई स्कूल में दिख रहे हैं, कुछ लोग ऊपर वाला भर दे रहे हैं, मैंने सीरियल नंबर को बताया, बहुत से यूट्यूबर ने बताया, हमेशा यही लगते आया, बहुत से लोग काउंसलिंग भी इसी से करा के आए, ठीक है।
तो उस बात पे आप टेंशन ना लेंगे। जब पीएनपी ने जितनी भी आज तक वैकेंसी कराई है, उनको हमेशा ये जो इशू है, मैंने मेन इशू बताया, नंबर गलत मत भरना। नंबर क्या होता है, आपका गुणांक बनता है और गुणांक ही इसमें मेन होता है, आपका कितना गुणांक बनना। जो ये छोटे मोटे इशू हैं, ये इसका एफिडेविट लग के काम हो जाता है। एक हमारे टीम में ही है राम सर। राम सर ने क्या किया कि बीएड की उनकी थी, अभी उनहत्तर हजार की बात बता रहा हूं, उनका नंबर गलत भरा था, बहुत इशू, बेचारे परेशान थे, जैसे आप लोग परेशान हैं वो भी परेशान। आखिरी में जब ज्वाइनिंग हुई तो वहां पर एक एफिडेविट लगा और संशोधन हो गया, बीएसए ने बीएसए वहां सब ले लिया, कोई दिक्कत नहीं थी। देखो यार, इतनी बड़ी स्टेज जब आप पार करके आते हैं, उन्हें भी पता है कि नौकरी किस तरीके से मिल रही, कोई अधिकारी आपके साथ दुर्व्यवहार नहीं करेगा, इस बात को आप समझ लें। अब जो इशू है, नंबर अगर आप गलत भर देते हो तो चाहे कोर्ट चले जाना, कहीं चले जाना, माफी नहीं मिलेगी, ठीक है। कोर्ट से एक हजार कम से कम कैंडिडेट अभी भी इन्होंने मार्क गलत भर दिए थे। और जो लोग ये बोल रहे हैं कि सर मैंने सीटेट गलत भर दिए हैं, देखो सीटेट हो चाहे टीटी हो, मानना हो कि नंबर्स जुड़ नहीं रहे हैं, उसको आपको करना किस तरीके से है, वो मार्कशीट नंबर वो देखना है, ठीक है। वो जब आप देखेंगे, बात को समझना, तो उससे आपको कहीं सारे इशूज क्लियर होंगे। तो नंबर्स जितने भी हो सभी लोग सही भरे हो, जितने फुल डिटेल भरते हो आप सही एकदम, नंबर गलत मत भरना, नाम गलत मत भरना, पिताजी का नाम गलत मत भरना, माताजी का नाम गलत मत भरना, एड्रेस गलत मत भरना, कम्युनिकेशन एड्रेस गलत हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई इशू नहीं आ रहा, कम्युनिकेट एड्रेस, परमानेंट एड्रेस दिक्कत मत, दिक्कत इसलिए होती जब आपके पत्राचार का व्यवहार होता है तो वहां पर दिक्कत आती है, इस बात को आप समझ लें। और अब जो मेन इशू आ रहा है, ये सारे इशू के नंबर गलत मत भरना, मार्कशीट नंबर एक आध ऊपर नीचे चलता रहेगा, इतने छोटे से इशू में फार्म मतलब दोबारा ना भरोगे, अब दोबारा भरना, भरते रहो फिर फार्म भाई। अब एक नया जो इशू बनकर आ रहा है उस पर भी बात कर लेता हूं कि काले पेन से साइन करें या नीले पेन से। देखो काले नीले में चल जाता। अब कुछ लोग बोल रहे हैं कि वहां पर मेंशन किया है उसने, देखो मेंशन बहुत सी चीजें होती हैं। देखो काले पेन से सिग्नेचर या जो भी चीजें लिखाई जाती हैं इसलिए क्योंकि वो स्कैन अच्छे से होती है और रीड कंप्यूटर जल्दी करता है काले पेन से, ठीक है। अगर आप नीले पेन से भी कर देते हैं साइन और वो अच्छे से स्कैन हुआ है, प्रिंट हुआ है, और आपने अगर स्कैन करके वो कॉपी डलाई है तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, इस चीज को आप समझ लें। तो उन चीजों को आपको समझ के चलना है, जितनी भी चीजें हैं। तो आप इसलिए ये Blue Pen और Black Pen का इशू आपका आ रहा है, उससे आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, सीधी सीधी बात है। आपको मैं बता दूं, सीपीओ, एसएससी सीपीओ का जब FORM भरा जाता है तो उसमें होता क्या है कि सिग्नेचर उन्होंने मांगे थे फोटो के नीचे कि अगर आप नहीं करेंगे तो बहुत से कैंडिडेट्स ने फोटो ही भर दी थी, नहीं ध्यान रखा, तो वो माफ कर दिया, कोई इशू नहीं, उनका एडमिट कार्ड भी दिया गया। पहले तो बोला जा रहा है एडमिट कार्ड नहीं दिया जाएगा। इसी तरीके से इसमें भी सुने, सीधी सीधी मैं आपको बताता था ब्लू और Black Pen का इशू नहीं। हाँ ये है कि आप रेड पेन यूज नहीं कर सकते, रेड पेन जो होता है वो ऑफिशियल रैंक के केवल अधिकारी के लिए होता है, इस बात को आप समझ लें। रेड पेन को हर एक लोग इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, ये हमेशा याद रखना।
तो ब्लू या ब्लैक, इसमें आपको छूट मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपने ब्लू से कर दिया है तो कोई बहुत बड़ा इशू नहीं आने वाला। आप स्कैन करके अच्छे से उसको चढ़ाएं तो उससे कोई इशू आपको आगे चलकर भर्ती में कोई इशू नहीं आएगा, इसकी मैं गारंटी ले रहा हूं, ठीक है। अगर आपको अब, अब भी अब बिल्कुल देखो, पहले तो मैं आपको दो तीन चीजें क्लियर कर दूं, ये डाउट्स आते कहां से, या तो खुद से पहले चीजों को समझो, किसी भी यूट्यूब या कहीं जाने की आपको जरूरत नहीं है। कोई भी FORM आता है तो उसमें पहले notification को अच्छे से पढ़ें, पॉइंट्स को नोट कर ले, उसके बाद जो जो उसमें डॉक्यूमेंट्स मांगे हैं, जो जो डॉक्यूमेंट्स के क्रमांक मांगे, मैंने साफ साफ बोल रखा है कि आप लोग उनको एक जगह राइट डाउन करें, राइट डाउन करने के बाद ही FORM को भरें। अब जल्दबाजी में FORM भरोगे, पहले FORM भरते नहीं हो फिर बाद में भरोगे एंड टाइम, अब साइट कम चल रही, कुछ बट्टे बच्चे जो है बार बार फोन कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं सर साइट नहीं चल रही। अब सर थोड़ी ना साइट चलाएंगे, पीएनपी चलाएगा। पीएनपी का हमेशा का इशू रहा है कि लास्ट टाइम तक उनका जो है साइट का इशू रहता है। तो अभी भी मैं बोल रहा हूं, अगर आपको FORM भरना है, FORM की लास्ट डेट सत्रह तारीख है, ठीक है, सत्रह तारीख लास्ट डेट, उससे पहले आप जल्द से जल्द FORM को भर लें और टेंशन फ्री हो जाए। उसके बाद अपना पढ़ाई पर ध्यान दो। एक महीने ओनली बचा हुआ है एग्जाम को, तो एग्जाम में जब इतना कम समय था, FORM ही भर रहे हो, अभी बीस तारीख तक FORM भरोगे, अगले महीने पेपर है अठारह अप्रैल को, तो क्या पढ़ाई करोगे? क्या आपका FORM से सिलेक्शन होगा? क्या FORM से सिलेक्शन नहीं होना है, ठीक है, आपका सिलेक्शन होगा आपकी पढ़ाई और आपकी मेहनत। पद तो मात्र पंद्रह सौ ही है, FORM में ही आप जद्दोजहद कर रहे हैं, कोई बोल रहा मार्कशीट नंबर, FORM भरते रह जाओगे क्या महीने भर। तो ये जो Blue Pen Black Pen, ये जो छोटे छोटे इशूज है हर एक का एक, तो इसी वजह से मैं कमेंट का जवाब देता हूं। अगर आप व्हाट्सएप में भी मुझे मैसेज करते हैं तो मैं आपका जवाब देता हूं, इसीलिए कि आपका कोई डाउट ना रहे, क्योंकि अगर आपका कोई डाउट रहता है तो आप लोगों का पढ़ने में मन नहीं लगेगा, सीधी सीधी बात है। तो डाउट मत रखो, कुछ डाउट निग्लिजिबल होते हैं तो उन पर इतना बड़ा इशू मत बनाओ। कोई भी कुछ भी बोल रहा है तो उससे आप टेंशन ना लें। आप किसी भी, अगर अपने क्षेत्र में कोई भी आपके घर परिवार में अगर पढ़ा लिखा व्यक्ति है तो उसकी आप कंसल्ट करेंगे तो वो भी यही कहेगा यार ये निग्लिजिबल इशू है, ऐसा नहीं कि कोई पहली भर्ती ये करा रहे हैं, ठीक है। तो पंद्रह सौ मात्र पद है, पंद्रह सौ के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। तब भाई आप एक बात बताओ, अभी आप कटाफ ही नहीं पार कर पाओगे तो इन डॉक्यूमेंट्स का ये जो आप नंबर्स बोल रहे हैं इनका क्या कोई काम है? आप मुझे बताओ, कोई काम नहीं है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कि पहले FORM को अच्छे से पढ़ा करो, फिर उसके बाद भरो। भरने के बाद फिर या तो किसी का वीडियो देख लो, अच्छे से पहले समझ लो, चीजें राइट डाउन कर लो, तभी FORM भरो। जल्दबाजी में FORM भर रहे हो, कोई बोल रहा है कि सर चार सौ एक की जगह चार सौ लिख गया, तो ये गलती है, मार्क्स की गलती मत करो, नंबर गलती मत करो। अब जो सीबीएसई आईसीएसई का जो अलग पैटर्न है, सीजीपीए से लेके जो भी है, तो उसको आप समझो, उसमें साफ साफ पीछे मार्कशीट के मेंशन होता है कि सीजीपीए आईसीएसई का अलग होता है, उसको आप अच्छे से समझ लो, सब कुछ मेंशन होता है। तो हर एक का आप लोगों को पता है आदत पड़ गई प्रश्न पूछने की, आप हल्का सा फंसते हैं तो तुरंत कहीं ना कहीं आज यूट्यूब की दुनिया में आप कमेंट या उनसे तुरंत कंसल्ट करते हैं, ठीक है, और उनकी ही बात पर भरोसा करते हैं। उससे अच्छा कि आप चीजों को समझें, अगर फिर भी डाउट रहता है तो आप किसी से पूछें। और कोई अगर आपसे कह रहा है तो उस पर पूर्ण सहमत ना हो, आप खुद उस चीज को एनालिसिस करें, क्या ये व्यक्ति सही कह रहा, सही कह रहा, तो आप उसको माने और उसके बाद उसकी बात को आगे बढ़ाएं। इस तरीके से चीजों को करना है। तो आप लोग टेंशन ना लें, आप FORM भर दें, बहुत आसानी से आपका FORM भर जाएगा, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आपको इस चैनल से जितना फायदा हो सकता है, अभी तक मैंने कोई कहीं गलती नहीं की हुई, आपको जो भी बताया सही बताया, आगे भी इसी तरीके से बताता रहूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, जुड़े रहिएगा Maths Warriors के और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।